देली के बारिश में हیरान करने वाली तस्वीर सामने आई है 12 सा करोड की लागत से बनी सांसात से पानी टपकना शुरू हो गया है नई-नई सांसात की छट से टपकते हुए पानी को दीख कर लगता है कि 12 सा करोड के लोगतंत्र का मंदिर पानी में डूब रहा है जिसके नतीजा ये निकला कि भारी बारिश के दोरान नए सांसत भवन के लोबी के छट से पानी टपकने लगा जिसके नीचे बाल्टिया रखनी पड़ी इस घटना ने सांसत भवन की गुडवक्ता और निर्मान कारिये पर गंबीर सवाल खड़े कर दिये हैं सांसत की लोबी का हिस्सा काफी बड़ा है और ये भीग गया है और वीडियो में साफ तोर पर देखा जा सकता है कि चट से पानी टपक रहा है ये वही लोबी है जिसका उपयोग राश्रेपटी खुद सांसत में जाते समय करती हैं इस मुद्दी को लीकर सरकार और निर्मान अगेंसियों पर गंबीर सवाल उटने लगे हैं तुम लोग मता जाओ याज में अज़ी बड़ी के बारिश में हैरान करने वारी तस्वीर सामने आई है 12 सा करोड की लागत से बनी सांसत से पानी तपकना शुरू हो गया है नई नई सांसत की छथ से तपकते हुए पानी को दीख कर लगता है कि 12 सा करोड के लोकतंत्र का मंदिर पानी में डूब रहा है जिसके नतीजा ये निकला कि भारी बारिश के दौरान नए इस सांसत भवन के लोबी के छट से पानी टपकने लगा जिसके नीचे बाल्टिया रखनी पड़ी इस घटना ने सांसत भवन की गुरुवक्ता और निर्मान कारिये पर गंबीर सवाल खड़े कर दिये हैं सांसत की लोबी का हिस्सा काफी बड़ा है और ये भीग गया है और वीडियो में साफ तोर पर देखा जा सकता है कि चट से पानी टपक रहा है ये वही लोबी है जिसका उपयोग राश्रिपटी खुद सांसत में जाते समय करती हैं इस मुद्दी को लीकर सरकार और निर्मान अजिंस्यों पर दंबीर सवाल उपने लगे हैं अजिंग टूर अप्टा य सकता हैं